अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूँ जहाँ आरा, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ hot and sour chicken soup की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल Restaurant Style आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने में आप लोगों को बहुत सारी भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम चीज़ों के साथ बहुत ही मज़ेदार का hot and sour chicken soup की रेसिपी बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की restaurant style hot and sour chicken soup की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। तो चलिए इसे बनाना जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Soup बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम के करीब चिकन। मैं यहाँ पर 3 से 4 लोगों को सर्व करने के हिसाब से ही Chicken Soup बनाने वाली हूँ। और मैंने यहाँ पर विंग्स लिया है चिकन का, हड्डी वाला गोश्त लिया है, बोनलेस चिकन भी लिया है। हड्डी वाले गोश्त में क्या होता है ना, ज़्यादा जूस रहता है, तो जब भी आप Chicken Soup बनाएं हड्डी वाला गोश्त का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। वेजिटेबल्स मैंने लिया है बीन्स, हरा धनिया जिसमें डंडी लगा हुआ है, प्याज मैंने लिया है, गाजर लिया है, फूलगोभी लिया है, 1 इंच का अदरक और साथ ही 10 से 12 लहसुन के कली लिया है। अदरक और लहसुन को मैं हल्का सा कूट लूँगी। और अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियन है तो आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, कैबेज हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वेजिटेबल जो है आप अपने हिसाब से जो भी डालना चाहें आप डाल सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले अदरक और लहसुन को कूट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर कुकर रखा है। अब मैं यहाँ पर 1 चम्मच बटर ऐड कर लेती हूँ। आप चाहें तो ऑलिव ऑयल से भी इसे बना कर तैयार कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा 2 से 3 चम्मच रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब बटर हल्का सा मेल्ट हो जाएगा हमें यहाँ पर चिकन ऐड कर लेना है और साथ ही मैं यहाँ पर 8 से 10 काली मिर्च भी डाल दूँगी। काली मिर्च और चिकन को हम भून लेंगे 6 से 7 मिनट के लिए हाई मीडियम फ्लेम पर, ताकि चिकन का जो ऊपर का स्किन है बिल्कुल उसका कलर चेंज होने तक हम इसे भून लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देख सकते हैं चिकन का कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है अदरक लहसुन। तो इस तरह से देखिए मैंने दरदरा सा इसे कूट लिया है, इसका पेस्ट नहीं करना है, इस तरह से हमें कूट लेना है। इसी के साथ मैं यहाँ पर सभी वेजिटेबल्स भी ऐड कर लूँगी। सभी वेजिटेबल्स को हम अच्छी तरह से भुनेंगे चिकन के साथ। तो यहाँ पर जो है ना आप देख सकते हैं इस तरह से आपको बिना पानी डाले 2 मिनट के लिए हाई मीडियम फ्लेम पर चिकन के साथ वेजिटेबल्स को भून लेना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ आधी चम्मच नमक। नमक हम बाद में भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधी चम्मच नमक डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हमें यहाँ पर डालना है पानी। तो यहाँ पर हमें 1.5 लीटर के करीब पानी डालना है। पानी डालने के बाद हमें कुकर का लीड लगाना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर हम इसे एक हुइसल आने तक पकाएंगे। उसके बाद इसका फ्लेम हमें स्टोव का लो कर लेना है। लो फ्लेम पर हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। हाई फ्लेम पर एक हुइसल देने के बाद मैंने स्टोव का फ्लेम लो कर लिया था। लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया था और खुद ब खुद प्रेशर रिलीज़ होने के बाद मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए हमारा चिकन स्टॉक जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हमें क्या करना है, इसे छान लेना है।
तो जितना वेजिटेबल्स है और चिकन हम इस तरह से छान लेंगे और कढ़ाई पर देखिए बिल्कुल चिकन स्टॉक बनकर तैयार हो चुका है। इसी से ही हम Soup बनाना स्टार्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है, हमने जो छाना है वेजिटेबल और चिकन, पहले हमें चिकन को अलग कर लेना है और वेजिटेबल्स को इस तरह से अलग। वेजिटेबल का जितना भी प्रोटीन होता है वो पानी में आ चुका है तो हमें उसको फेंक देना है। और साथ ही अब हमें क्या करना है, चिकन का जो हड्डी है ना हमें इस तरह से निकाल देना है। सभी चिकन का पहले हम हड्डी निकाल देंगे इस तरह से। आप चाहें तो बोनलेस चिकन से भी Soup बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन हड्डी वाला जो चिकन होता है ना उसमें जूस ज़्यादा रहता है, उससे Soup बहुत ही मज़ेदार का और हेल्दी भी बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी चिकन से हड्डी निकाल कर इस तरह से श्रेड कर लिया है। तो अब हमें चलना है स्टोव की तरफ। मैंने जो कढ़ाई पर स्टॉक निकाला था ये अच्छी तरह से खौलने लगा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर श्रेड किया हुआ चिकन को ऐड कर लेना है इस तरह से। तो यहाँ पर हमें फ्लेम हाई मीडियम पर ही रखना है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। नमक मैंने पहले भी डाला हुआ है तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर चेक कर नमक डालें। एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च ऐड करें। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच एरोमेट पाउडर डाल देती हूँ। इससे क्या ना Soup का टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है। अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक चम्मच वाइट विनेगर। इससे क्या है ना इसके अंदर का जो स्मेल रहता है ना चिकन के अंदर का, वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए जितना भी झाग आते जाएगा हमें इस तरह से चम्मच से निकाल देना है, क्योंकि झाग अगर रहेगा Soup में तो पीने में ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। अब हमें क्या करना है, Soup को थोड़ा सा गाढ़ा बनाना है। उसके लिए हमें यहाँ पर एक कटोरी पर ले लेना है दो चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर हमें इसका एक घोल तैयार करना है इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर का इस्तेमाल किया है। जितना भी Soup अगर आप पीते हैं ना उसमें कॉर्नफ्लोर पाउडर का ही इस्तेमाल किया जाता है गाढ़ा बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा पानी डालकर मैंने एक घोल तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, स्टोव का फ्लेम हाई कर लेना है। थोड़ा थोड़ा करते हुए कॉर्नफ्लोर पाउडर डालेंगे और एक हाथ से हमें इस तरह से चम्मच चलाते रहना है। और नहीं तो क्या है ना, अगर हम इस तरह से चम्मच नहीं चलाएंगे Soup में लम्स आ जाएगा। तो आपको एक हाथ से कॉर्नफ्लोर पाउडर डालते रहना है और इस तरह से एक हाथ से आपको इस तरह से चम्मच चलाते रहना है। तो फिर से अगर आपको Soup पर दिखे झाग, आपको इस तरह से निकाल देना है। जितना भी झाग आते जाएगा आपको इस तरह से निकालते रहना है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है वन एग, जिसका मैंने वाइट पार्ट लिया है और अच्छी तरह से मैंने उसे फेंट लिया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब हमें क्या करना है, स्टोव का फ्लेम मीडियम लो कर लेना है और थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इस तरह से हमें चम्मच चलाते रहना है। ऐसा करने से क्या है ना, आप देख सकते हैं अंडा जो है वो अच्छी तरह से श्रेडेड हो जाता है और फैलता भी अच्छी तरह से। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी अंडे को डालकर अच्छी तरह से मिला लिया है। तीन से चार मिनट के लिए हम हाई मीडियम फ्लेम पर इसे पका लेंगे। उसके बाद जो है हमारा अंडा भी अच्छी तरह से पक जाएगा। सबसे आखिर में हमें यहाँ पर एक चम्मच डार्क सोया सॉस डाल देना है। इससे क्या है ना, Soup का कलर बहुत ही अच्छा आता है और हल्का सा खट्टापन भी रहता है। अब हमें स्टोव के हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसे पका लेना है। उसके बाद हमारा Chicken Soup बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा Chicken Soup बिल्कुल बनकर तैयार है। सबसे आखिर में हरा धनिया बारीक काट कर थोड़ा सा डाल दें या फिर स्प्रिंग ऑनियन अगर आपके पास है तो आप इसे डाल सकते हैं। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही मज़ेदार का Soup बनकर तैयार होता है।
और साथ ही बहुत ही हेल्दी Soup बनकर तैयार होता है। जिन्हें Chicken Soup पीना पसंद नहीं है, अगर मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाकर उन्हें एक बार भी पिला देते हैं तो वो आपके बिल्कुल फ़ैन बन जाएंगे और बार बार आपको डिमांड करेंगे इस तरह से Chicken Soup बनाकर उन्हें सर्व करें। इस Soup से आपको बहुत ही फ़ायदा भी मिलने वाला है। सर्दी का मौसम आने लगा है, हल्का हल्का सा ठंड भी पड़ने लगा है। अगर आप इसे रोज़ाना बनाकर पिएंगे ना तो आपको सर्दी जुकाम छू पाएगा और ना ही आपको कोई भी तकलीफ़ और ना ही कमज़ोरी महसूस होगी। जोड़ों की दर्द जो होता है ना वो भी आपका छू मंतर हो जाएगा। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है इस Soup को बनाकर पीना। तो फ्रेंड्स, अगर आज की hot and sour chicken soup की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE👍, SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी और आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। और साथ ही अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है प्लीज़ मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।